तैयार। आज फिजिक्स में मचाते हैं।
Can we find the mass of a photon by the definition P equal to mv, है ना? तो अगर तुमने ढंग से पढ़ा है ना, तुमने रट्टाबाजी नहीं करी, तुमने ढंग से पढ़ा है, so you know the answer of this question, है ना। तो इस तरह के क्वेश्चन कॉन्सेप्ट्स के लिए करते हैं ना। This is true for particle, P equal to mv, mv है जो वो न्यूटोनियन फिजिक्स से निकल के आया था ना, है ना। Momentum equal to mass into velocity, Newtonian physics से निकला था, है ना। So it is not valid for photon. क्यों, क्यों वैलिड नहीं है photon के लिए? क्योंकि photon के मोमेंटम निकालने का फॉर्मूला ये होता है ना, दिस इज फॉर photon. और बाद में डी ब्रोई से पता चला था आप इस वाले फॉर्मूले को बाकी सबके लिए भी यूज कर सकते हो, इलेक्ट्रॉन वगैरह किसी के लिए भी यूज कर सकते हैं ना, ठीक है। पर ये जो फॉर्मूला है ओनली फॉर पार्टिकल्स है ना, ओनली फॉर मासिव पार्टिकल्स, है ना। इंडीड, अ, जिन बच्चों ने मेरी क्लासेस नहीं करी थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूं। ये इक्वेशन होती है अपनी जो टोटल, अ, आइंस्टाइन की एनर्जी इक्वेशन है, वो क्या बोलती है, E square equal to P into C square, P is the momentum plus M naught C square का होल स्क्वायर, है ना। तो इसको तुम्हें याद रखने का एक तरीका ऐसा होता है, तुम ऐसे सोच सकते हो यहाँ पे एनर्जी पी सी है, यहाँ पे energy M naught C square है, और ये तुम्हारी टोटल एनर्जी ई है ना। तो मतलब याद रखने का बस एक तरीका है, इट डजंट मीन कि एनर्जी वेक्टर है, बस याद रखने का तरीका है पाइथागोरस है ना। तो ये तुम्हें क्या बता दी, this is your rest mass energy, ये तुम्हारी रेस्ट मास एनर्जी है किसी भी चीज की, और ये तुम्हारी होती है काइनेटिक एनर्जी, <laughs> ये किसी भी सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी बताता है ये वाला टर्म तुम्हारा, और ये तुम्हारी टोटल एनर्जी हो गई ना एक तरह से, ये तुम्हारी टोटल एनर्जी हो गई उस सिस्टम की, है ना। तो photon के केस में क्या होता है, फॉर फोटॉन्स, फोटॉन्स के लिए रेस्ट मास जीरो होता है उनका, photon का रेस्ट मास जीरो होता है और मास नॉट डिफाइंड होता है, है ना। photon का मास इज नॉट डिफाइंड, है ना, क्योंकि जीरो बाई जीरो का फॉर्मेट आता है, वो स्पेशल थियरी ऑफ रिलेटिविटी से देख सकते हैं ना। And rest mass is zero. तो अगर यहां पर तुम एम नॉट को जीरो रख दोगे तो ई इक्वल टू क्या आ जाएगा, पीसी। अगर यहां पे तुम एम नॉट को जीरो रखोगे तो ई इक्वल टू पीसी आ जाएगा। समझ में आ रही बात है ना। हाँ, और अपन को पता है, है ना, अगर अपन यूज करें वहां पे, आ, अपन को क्योंकि मोमेंटम निकालना है, तो प्लैंक्स की एक इक्वेशन थी अल्ट्रावायलेट कैटास्ट्रोफी के टाइम पे, प्लैंक्स ने एक चीज दी थी, है ना, E equal to H nu. तो इन दोनों को कंबाइन करोगे यहाँ पे तो तुम्हारा निकल के आ जाएगा P equal to H by lambda, क्योंकि C equal to nu lambda होता है। लिख देते हैं यहाँ पे अगर किसी को चाहिए तो यहाँ पे लिख देते हैं, है ना। तो क्या आ रहा है तुम्हारा H nu equal to P into C. C क्या है तुम्हारा, सी इज न्यू लैम्डा, है ना। तो न्यू से न्यू कटा तो P equal to H by lambda आ गया। तो यहां से तुम्हारा निकल के आता है photon का फॉर्मूला। जो photon के मोमेंटम का फॉर्मूला होता है उसमें दो चीजें यूज होती हैं, एक तो आइंस्टाइन की एनर्जी इक्वेशन, दूसरा यूज होता है तुम्हारा अल्ट्रावायलेट कैटास्ट्रोफी, है ना, जो अपन हीट ट्रांसफर वाले चैप्टर में पढ़ते हैं ना, मैक्सवेल ने जो दी थी E equal to H nu, है ना, तो उसको यूज करते हैं, उससे हमारा ये निकल के आता है ना, ठीक है। तो आप इलेक्ट्रॉन के केस में ऐसा नहीं लिख सकते ना, इलेक्ट्रॉन के केस में क्योंकि एम नॉट जीरो नहीं है, इलेक्ट्रॉन का रेस्ट मास जीरो नहीं होता। I hope it clarifies your doubt, है ना। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इसके बहुत सारे गलत आंसर दिए हुए ना। तुम्हें पता है ना जो इंटरनेट पे जो, जो वेबसाइट वगैरह होती है ना, जहाँ पे कॉलेज के बच्चे लिखते रहते हैं, वीडियो सॉल्यूशन वगैरह बनाते हैं ना, बहुत सारे गलत आंसर दिए हुए, इसलिए मैंने इसको डिटेल में क्लैरिफाई करा है ना।